मेरे पास नहीं मेरे पास नहीं। मेरे पास नहीं नहीं
Hello everyone, good morning and welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी लोग? आशा है सब अच्छे होंगे, अपने घर में स्वस्थ होंगे और अपना ध्यान भी रख रहे होंगे। तो सुबह सुबह ये ब्लॉग को मैंने स्टार्ट कर दिया है और यहाँ पे मैं बना रही हूँ चाय सबसे पहले। तो अदरक, इलायची, लौंग मिला के मैं आज चाय बनाने वाली हूँ और सबको ना बहुत ज़्यादा खांसी हुई पड़ी हुई है, इसलिए मैं लौंग डाल के बना रही हूँ। बोला जाता है कि लौंग डालने से चाय भी टेस्टी बनती है और खांसी भी गायब हो जाती है। तो यहाँ पे एकदम कड़क वाली मैं चाय बना रही हूँ, एकदम हल्की सी शक्कर, थोड़ी सी चाय पत्ती और एकदम गाढ़ी करके मैं ये चाय को बना रही हूँ। लास्ट में मैं इसमें दूध ऐड करूँगी, तो पैकेट वाला दूध मैं नहीं डाल रही हूँ इसमें, मैं पाउडर वाला जो दूध आता है वो उसका इस्तेमाल कर रही हूँ। और यहाँ पे मेरे चाय जो है गर्मा गर्म चाय बन चुके हैं, सुबह मॉर्निंग वाली टी हमारी रेडी है। और यहाँ पे मैं ब्रेकफास्ट में आज थोड़ा सा ब्रेड सेकने वाली हूँ। और यहाँ पे चाय बन जाने के बाद मैं गर्मा गर्म ब्रेड भी सेक लूँगी। तो टोस्टर है मेरे पास, बट टोस्टर का मैं इस्तेमाल बहुत कम करती हूँ। इसी तरह से तवा में मैं घी डाल के सेक लूँगी। और आरब स्कूल चला गया है। आरब के स्कूल जाने के बाद हम लोग आराम से थोड़ा बैठते हैं, चाय वगैरह पीते हैं। और ये देखिए चाय और ब्रेड हमारा जो है वो सिक चुका है। अभी मैं थोड़ा सा मायोनीज़ डाल के मैं खाने वाली हूँ ब्रेड को, और मेरे हस्बैंड पीनट बटर के साथ खाएंगे। तो यही आज का हमारा ब्रेकफास्ट रहेगा। और ब्रेकफास्ट वगैरह हो जाने के बाद हम लोग थोड़ा सा इस तरह से बैठते हैं और अपना लैपटॉप में थोड़ा वीडियो वगैरह देखते हैं। तो इसी तरह से हम लोग का मॉर्निंग का स्टार्ट होता है, मॉर्निंग की शुरुआत होती है। और बच्चे घर पे नहीं रहने से ना बहुत शांति रहती है, घर एकदम लगता है खाली खाली, कुछ है ही नहीं घर में। तो इसी टाइम पे थोड़ा सा टाइम मिल जाने के बाद जो घर के मेरे एक्स्ट्रा काम रहते हैं, जैसे कि देखिए मैंने इतने सारे गार्लिक लेके मैं बैठी हूँ क्योंकि अभी मैं बनाने वाली हूँ जिंजर गार्लिक का पेस्ट। तो इसे मैं क्या करती हूँ, एक ही बार में बना के स्टोर करके रखती हूँ फ्रिज में, और ये आराम से दस दिन तक चला जाता है। इससे एक फ़ायदा होता है कि आप एक ही बार में बना के रखोगे तो आपके काम भी, टाइम भी बचेगा आपका। और क्या होता है ना कि जिंजर गार्लिक का पेस्ट के लिए आपको एनी टाइम मिक्सर वगैरह चलाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो मैं इसी तरह से करती हूँ, स्टोर करके दस से पंद्रह दिन तक आप आराम से रख सकते हैं। तो इतने सारे गार्लिक आप लोग देख सकते हैं मैंने छील लिया है। तो करीब दो सौ ग्राम मैंने यहाँ पे लहसुन लिया है और सौ ग्राम की डेढ़ सौ ग्राम के करीब मैं इसमें अदरक ली हूँ। अब इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से पानी में वॉश करना है रगड़ के, क्योंकि अदरक में क्या होता है ना, मिट्टी वगैरह थोड़ा बहुत रह जाता है। तो इस तरह से हाथों से मैं अच्छे से इसे क्लीन करूँगी क्योंकि स्टोर करके रखने वाले हैं। और किसी भी एयर टाइट डब्बे में आप इसे स्टोर करके फ्रिज में रख दें। इसमें क्या होता है, मेरे लिए बहुत ही ईजी होता है, इसमें मेरा टाइम बहुत ज़्यादा बचता है।
और इस पेस्ट को जब आप लोग ग्राइंड करिएगा तो थोड़ा सा सरसों का तेल आप लोग ज़रूर ऐड कर रहे हैं, इससे बहुत अच्छे से ये पिस भी जाता है। और इतना सारा आप लोग देख सकते हैं जिंजर गार्लिक का पेस्ट रेडी हुआ है। एयर टाइट डब्बा में मैं इसे रख दूँगी। और चलिए दिखाती हूँ मैं आप लोग को हमारे यहाँ का मौसम अभी कितना सुनहरा कर दिया है, एकदम अच्छा वाला बारिश हो रही है यहाँ पे। मेरे हस्बैंड का सबसे पसंदीदा जो सब्ज़ी है वो है soyabean ki sabji. तो आज मैं उनके लिए सोयाबीन बनाने वाली हूँ। तो सोयाबीन बनाने के लिए सबसे पहले मैं सोयाबीन को गर्म पानी में डालूँगी इस तरह से और पाँच से दस मिनट के लिए मैं इसे छोड़ दूँगी ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद यहाँ पे मैंने आलू को इस तरह से धो लिया है और काट लिया है, छील लिया है और इसे हम बॉईल होने के लिए रखेंगे इस तरह से। कुकर में मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि ये आलू बहुत कम है, तो इस तरह से छोटे छोटे काट के ये जल्दी बॉईल हो जाते हैं, पाँच से दस मिनट लगता है बॉईल होने में। तो इसे मैं ढक दूँगी और ये अच्छे से आलू जो है हमारा सॉफ्ट हो गया है, बॉईल हो चुका है। अभी इस तरह का छन्नी में हम इसे डाल लेंगे और इसका सारा पानी निचोड़ देंगे। सोयाबीन भी हमारा अच्छे से फूल चुका है। अभी इसे मैंने तीन से चार बार अच्छे से वॉश किया है। उसके बाद इस तरह से इसका भी सारा पानी हम हाथ से दबा के इसे हटा देंगे। बॉयल आलू के साथ अगर आप लोग सोयाबीन बनाते हैं तो ये बहुत टेस्टी बनता है और एकदम ढाबा स्टाइल में मैं आज आप लोग को बताऊंगी किस तरह से मैं सोयाबीन को बना रही हूँ। तो कुछ कुछ मसाले ऐसे होते हैं कि सब्ज़ी में गिरने से ही सब्ज़ी का स्वाद एकदम बदल जाता है। तो चलिए देखते हैं किस तरह से मैं बना रही हूँ। तो सरसों का तेल से मैं बनाऊंगी, उसके लिए मैंने सरसों का तेल डाल दिया है कढ़ाई में और जितने भी सूखे खड़े मसाले हैं वो भी मैंने ऐड कर दिया है। इसे हमें एकदम हल्का सा पकाना है। उसके बाद एकदम बारीक कटी हुई प्याज को हम डाल देंगे। बारीक काटिएगा होने से ये अच्छे से ग्रेवी में थिक ले आएगा और अच्छे से गल भी जाएगा। प्याज को हम आधे मिनट के लिए पका लेंगे। जैसे ही प्याज सॉफ्ट होगा उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट, जो कि मैंने जस्ट तुरंत अभी बनाया है। तो एक चम्मच मैं इसे डाल दूँगी और इसे हमें मिला देना है और करीब आधे मिनट के लिए हम इसे भी पका लेंगे ताकि इसका अच्छा वाला जो खुशबू है वो आना स्टार्ट ना हो जाए। तो ये जैसे ही पक जाएगा उसमें हम हरी मिर्च ऐड करेंगे। तो मैं तीखी वाली हरी मिर्च है एक ही डाल रही हूँ। उसके बाद मैंने इसमें ऐड किया है टमाटर का प्यूरी। तो टमाटर को मैंने बड़ी वाली टमाटर को एक मैंने मिक्सी में डाल के उसका प्यूरी बना के रखा हुआ है। अभी हम मसाला ऐड करेंगे तो उसके लिए मैंने धनिया पाउडर डाला है, थोड़ा सा जीरा डाला है, लाल मिर्च का पाउडर है, हल्दी, नमक है और मैं इसमें डाल रही हूँ चिकन मसाला वाला जो पाउडर आता है वो डाल रही हूँ एक बड़ी चम्मच। इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है, टेस्ट आता है, एकदम लगता है कि चिकन या तो फिर मटन बना रहे हैं। तो इन मसालों को हल्का सा पानी डाल के हमें भूनना है और इसमें तेल आना शुरू हो गया है। तेल जैसे ही ऊपर आना स्टार्ट होगा उसमें हम डाल देंगे आलू को और सोयाबीन को। तो सोयाबीन और आलू डालने के बाद इसे हमें अच्छे से मिलाना है और मसालों के साथ इसे हमें करीब दो मिनट तक पकाना है कवर कर करके। तो ये जब अच्छे से पक जाए, तेल इसका भी छोड़ना शुरू हो जाए, तब इसमें हम पानी ऐड करेंगे।
तो पानी इसमें हम डालेंगे करीब डेढ़ गिलास। तो डेढ़ गिलास पानी डालने के बाद इसे हमें थोड़ा सा पकाना है ताकि जो मसाला है वो अच्छे से इसके अंदर चला जाए सोयाबीन के अंदर। तो इसे हमें ढक के पकाना है और जैसे ही पकता है मैं आप लोग को दिखाती हूँ उसका फाइनल लुक। और यहाँ पे मुझे दो मिनट लगे पकाने में। जैसे ही ये पानी सूख गया है मैंने इसे निकाल दिया है। थोड़ा सा मैं इसके धनिया ऊपर से डाल दूँगी और ये हमारा ढाबा स्टाइल वाली जो soyabean ki sabji है बन के रेडी हो चुकी है। साथ में मैंने बनाया है पुलाव।
हे एवरीवन, गुड आफ्टरनून। तो लंच वगैरह हो गया है और इतना गजब का मौसम किया हुआ है, इतनी बारिश हो रही है, एकदम आलस वाला मौसम है अभी। तो हमने सबने लंच वगैरह कर लिया है और आरब चला गया है सोने के लिए, थोड़ा रेस्ट करेगा इस टाइम पे लंच वगैरह करने के बाद। तो उसके पापा उसको ज़बरदस्ती लेके गए हैं, उसे सोने का एकदम इच्छा नहीं था, तो अभी गया है वो। और मेरा सारा किचन का काम होके मैं जस्ट बैठी हूँ, तो मैं सोची कि थोड़ा सा आप लोग से बात कर ले। और <clears throat> लंच करने के बाद लंच करने के बाद सबको अलग-अलग टाइप की क्रेविंग होती है। तो मुझे कभी-कभी ना चॉकलेट खाने को बहुत इच्छा करता है और ये चॉकलेट मैंने भर के रखा हुआ है। मैं काफ़ी टाइम पहले ही इसे लाई थी एक मेला से, मुझे याद है, और अभी तक ये वैसे ही है। मैं एक आध कभी-कभी निकालती हूँ और खाती हूँ। तो अभी मुझे वही क्रेविंग हो रही है चॉकलेट खाने की। और ये वाला चॉकलेट किसको किसको पसंद है आप लोग बताइएगा ज़रूर, कमेंट करिएगा, मैं आप लोग को दिखाती हूँ। तो ये देखिए, ये चॉकलेट एक है आपका, ये ऑरेंज वाला, ये जो ट्रेन में मिलता है, आप बहुत कोई को पता है जो ट्रेन ट्रैवल करते हैं वो ट्रेन में ये ज़्यादातर यही सब मिलता है। और एक है ये ब्लैक वाला, तो काफ़ी टेस्टी लगता है ये। और बहुत सारा है अभी तक, मेला में मैं गई थी उसी टाइम पे ख़रीद के लाई थी, तो अभी तक है ही, चल ही रहा है, क्योंकि घर में उतना ज़्यादा कोई खाता नहीं है। और आरब को ये सब चॉकलेट नहीं चाहिए, उसको डेयरी मिल्क चाहिए, किटकैट चाहिए, तो यही सब चॉकलेट वो खाता है। तो ये तो मैं ख़त्म करने वाली हूँ। तो अभी मैं भी जा रही हूँ, थोड़ा रेस्ट करूँगी, उसके बाद फिर मैं आप लोग से मिलती हूँ शाम में।
हे एवरीवन, तो अभी हो रहा है इवनिंग का टाइम और good evening to all my friend. तो यहाँ पे मैंने दो घंटे के लिए रेस्ट लिया था, उसके बाद मैं उठ गई हूँ और आरब अभी तक सो के नहीं उठा है, वो भी सोया हुआ है। तो किसी किसी दिन वो सोता है तो लंबा सो जाता है और नहीं सोता है तो एकदम ही नहीं सोता है। और यहाँ पे मैं कर रही हूँ फेस वॉश। मेरा जो इवनिंग का स्किन केयर रूटीन होता है वो मैं करती हूँ इस टाइम पे। तो सबसे पहले मैंने फेस वॉश किया है और थोड़ा सा मैं करती हूँ स्क्रब, कभी-कभी करती हूँ स्क्रब, डेली नहीं करती हूँ। तो स्क्रब करने के बाद ये सब हो जाने के बाद फिर आरब को उठाऊँगी, उसके बाद उसे कुछ नाश्ता वगैरह कराने के बाद मैं उसे थोड़ा नीचे लेके जाऊँगी। और इस टाइम पे वो खेलने के लिए जाता ही है शाम में, तो कभी-कभी मैं जाती हूँ, कभी-कभी इसके पापा भी चले जाते हैं। और यहाँ पे मैंने सुबह-सुबह जो दूध भैया दे के जाते हैं, दूध को मैं गर्म करती हूँ। अच्छे से गर्म करने के बाद जैसे ये ठंडा होता है मैं इसे फ्रिज में स्टोर कर देती हूँ। और आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा मलाई इसमें आ गई है, एकदम मोटी वाली मलाई जम चुकी है। तो अगर आप लोग मलाई जमाते हैं तो इसी तरह से जमाएं, जैसे कि दूध को आपने बॉयल होने के लिए रखा है तो दूध अच्छे से जब बॉयल हो जाएगा उसे दूध को हिलाना एकदम नहीं है, जैसे कि तैसे आप लोग को फ्रिज में रख देना है। ये अच्छे से मलाई जो है इसकी ऊपर में अच्छे से जम जाती है।
तो मैं हर दिन इसी तरह से करती हूँ और थोड़ा थोड़ा करके मलाई भी स्टोर करती हूँ। और यहाँ पे मैं आरब के लिए कर रही हूँ दूध गर्म। आरब को मैं दूध दूँगी और उसके बाद मैं उसे नीचे लेके जाऊँगी। तो अभी हम लोग के यहाँ पे मौसम थोड़ा सा ठंडा किया हुआ है तो उसके लिए मैं थोड़ा सा हल्दी वाली दूध निकालूँगी, क्योंकि मौसम जब ठंडा रहता है तो बच्चों को आप लोग ट्राई करें कि हल्दी वाला ही दूध दे, तो वो आराम से खा लेता है। उसे पहले तो हैबिट नहीं था हल्दी वाला दूध का, इसे नहीं खाने खोजता था, बट अभी वो आराम से पी लेता है। तो थोड़ा सा मैंने घर वाला जो हल्दी होता है होममेड वाला, वो मैं डाली हूँ इसमें करीब आधी चम्मच, और इसे मैं दूँगी आरब को भी पीने के लिए। और यहाँ पे वो अपना कार्टून देख रहा है अपने पसंद का और दूध पी रहा है। और यहाँ पे वो अपने फेवरेट वाले कप जो है कॉफ़ी मग, उसी में वो दूध पीता है हमेशा। अगर इसमें मैं इसे दूध नहीं देती हूँ तो फिर ये पीने में बहुत ज़्यादा नौटंकी करता है। और यहाँ पे आ गया है आरब नीचे और थोड़ा सा खेल रहा है गार्डन में, झूला झूल रहा है।
अरे अरे तो अपने कूदते हैं। क्या नाम है परी? जेरी।
और आज सबको ना आलू पराठा खाने का बहुत मन कर रहा था, तो मैं सोची क्यों ना सबका ख्वाहिश पूरी की जाए। और यहाँ पे मैंने आलू बॉईल होने के लिए रख दिया था, तो सारे आलू को मैंने मैश कर लिया है। और सबका तरीका अलग होता है आलू पराठा बनाने का, मैं किस तरह से बनाती हूँ मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो सारे आलू अच्छे से मैश हो गए हैं, गरम गरम आलू है इसलिए मैंने हाथ से एकदम टच नहीं किया है। और यहाँ पे मैं डालूँगी थोड़ा सा तेल कढ़ाई में, कोई भी तेल आप लोग ले सकते हैं, सरसों का या तो फिर रिफाइंड ऑयल। उसके बाद इसमें हम डालेंगे एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट। आप लोग चाहे तो इसमें प्याज भी काट के डाल सकते हैं। अब थोड़ा सा मसाले को हम भून लेंगे और इसी में मैं ऐड करूँगी एक हरी मिर्च। तो आप लोग चाहें तो मिर्च पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं मसालों के साथ। तो मैं हरी मिर्च डाल रही हूँ क्योंकि एकदम तीखी वाली हरी मिर्च आज घर में आई हुई है, तो एक ही मैं डाल रही हूँ क्योंकि बच्चे भी खाने वाले हैं, इसीलिए मैं छोटा वाला ली हूँ और छोटा वाला ही मैं डाल रही हूँ। अब इन मसालों को हमें अच्छे से थोड़ा सा फ्राई करना है जबकि इसका कलर थोड़ा सा चेंज ना हो जाए। जैसे ये अच्छे से भुन जाता है उसके बाद जो आलू है, उबले हुए आलू, उसे मैं डाल दूँगी। और इसे हमें पकाना है कुछ मसालों के साथ। तो मसाला मैं डालूँगी नमक, हल्दी डालूँगी और थोड़ा सा मैं डालूँगी इसमें धनिया का पाउडर। भुना हुआ जीरा अगर आप लोगों के पास है तो आप लोग ज़रूर डालें, इसमें टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। तो मैं एक चम्मच डाल दी हूँ भुना हुआ जीरा।
अब इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिलाना है। कसूरी मेथी अगर आप लोग के पास है तो आप लोग ज़रूर डालें, इससे फ्लेवर काफ़ी टेस्टी आता है, काफ़ी टेस्ट लगता है इससे। तो इन सारे मसालों को मैंने अच्छे से भून लिया है। आलू भी हमारा ऑलमोस्ट रेडी है। अभी ऊपर से हम इसमें डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया के बाद फिर से हमें इसे एक बार मिला लेना है और एकदम टेस्टी वाली जो मसाला है ना, एकदम हमारी बन चुकी है, रेडी हो चुकी है। आप लोग तीखा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और यहाँ पे मैं आलू को ट्रांसफ़र कर रही हूँ एक बर्तन में, क्योंकि आलू को मैं फटाफट से ठंडा होने के लिए रखूँगी। आलू ठंडा होगा उसके बाद ही आप लोग पराठा बेलें, नहीं तो आलू जो है वो बाहर आ सकता है। तो सारे आलू को मैंने निकाल दिया है और इसे मैं रख दूँगी पंखे के नीचे ताकि ये आराम से ठंडा हो जाए। उसके बाद मैं इसके पराठे बनाऊँगी। तो आलू हमारी ठंडी हो चुकी है। अभी हम आटा की लोइयाँ भी बना लेंगे। तो आटा ना हमें थोड़ा सा बड़ा साइज़ में चाहिए, जैसे कि आप रोटी बनाते हैं उससे थोड़ा सा बड़ा चाहिए। तो उसके बाद इसे हमें कटोरा टाइप का बनाना है। आप चाहें तो बेल के भी इसके अंदर मसाला डाल सकते हैं, लेकिन मैं हमेशा इसी तरह से बनाती हूँ, तो मैं इसी तरह से आप लोग को बता रही हूँ। उसके बाद एक चम्मच आलू का जो मसाला है इसके अंदर हमें डालना है। तो थोड़ा सा ज़्यादा करके मैं आलू इसमें ऐड कर रही हूँ, क्योंकि आलू का पराठा में अगर आलू ज़्यादा ना रहे तो मज़ा नहीं आता है। और आलू डालने के बाद इसे हमें अच्छे से बंद करना है ताकि बेलने के टाइम पे ये बाहर ना आए। और यहाँ पे हमें आटा जब लगाइएगा तब उस टाइम पे आटा में थोड़ा सा अजवाइन ऐड करें, थोड़ा सा नमक ज़रूर डालें, उसके बाद आटा को मिलाइए। और आटा एकदम सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा ये मतलब टाइट फॉर्म में ही रहना चाहिए, तब इसके पराठे अच्छे बनते हैं। तो यहाँ पे मैंने लोइया तैयार कर लिया है। अब लोई को चलिए फटाफट से बेलते हैं। तो एकदम हल्के हाथों से इसे हमें बेल के रेडी करना है। थोड़ा सा आटा का मैंने छींटा मारा है, उसके बाद मैंने इसे बेला है। तो आप लोग देख सकते हैं आलू एकदम बाहर नहीं आई है और काफ़ी अच्छे से इसे मैंने बेल लिया है। अभी मैं घी से, होममेड वाला घी से मैं इसे सेक लूँगी। तो ये हमारे जो गर्मा गर्म आलू के पराठे हैं ना, ये काफ़ी लजीज बनी थी और इसे मैंने दही रायता के साथ इसे मैंने सर्व किया था। आप लोग चाहें तो इसे दही, मीठी वाली दही होती है उसके साथ खाएं, या तो ग्रीन वाली चटनी होती है उसके साथ खाएं, ये काफ़ी टेस्टी लगता है। और ये गर्मा गर्म हमारा आलू पराठा बन चुका है, आप लोग देख सकते हैं कितना टेस्टी बना हुआ है। और यहाँ पे मैं आप लोग को एक टिप देने वाली हूँ, एक टिप शेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ पे जो हरी मिर्चें हम लोग लाते हैं अक्सर मार्केट से और फ्रिज में हम लोग जैसे तैसे स्टोर कर देते हैं, या तो प्लास्टिक में बहुत कोई रखता है या तो ऐसे ही सब ओपन छोड़ देता है, लेकिन आप लोग ऐसा गलती बिल्कुल भी ना करें, ये बहुत जल्दी सूखने लगता है। तो इसे लंबे टाइम के लिए स्टोर करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले देखिए मैंने अच्छे से धो लिया है और इसका जो डंठल होता है उसे मैंने निकाल दिया है। इसे अच्छे से पोंछ के मैंने सुखा लिया है। और इस तरह का कोई भी आप लोग पास टिफिन बॉक्स है वो आप लोग लें और एक नीचे में टिश्यू पेपर डालें और इस तरह से इसे रख दें और इसे आप लोग काफ़ी लंबे समय तक फ्रिज में रख सकते हैं। तो गाइज़ आज का ब्लॉग को मैं यहीं पे एंड करूँगी। होप आज का ब्लॉग आप सभी को पसंद आया होगा। तो आज के लिए बाय बाय।